Hello friends, welcome to A twenty four knowledge official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Security Printing Press Hyderabad प्रतिभूति मुद्रालयन हैदराबाद की न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन के बारे में और इसकी एलिजिबिलिटी कंडीशंस के बारे में। तो फ्रेंड्स, एसपीपी यहाँ के द्वारा जो नोटिफिकेशन यहाँ पर इनवाइट किया गया है वेरियस पोस्ट के लिए, आप इसके लिए अप्लाई ऑनलाइन कर सकते हैं। और अभी इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन देखिए आपको इसकी वेबसाइट पर देखने को नहीं मिलेगा। अब ये थोड़े दिन बाद अपडेट किया जाएगा। इसमें फ्रेंड्स यहाँ पर जो नोटिस है वो इसका शॉर्ट नोटिस जारी किया गया है एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर में, जो कि फ्रेंड्स यहाँ पर आपके एडवर्टाइजमेंट नंबर 01/2021 आपका रहेगा। अब ये फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए जो इसकी डिटेल्स हैं वो आपको जल्दी ही इसकी वेबसाइट पर अपडेट कर दी जाएंगी। Online application form eligible candidate से अप्लाई किए गए हैं। अब यहाँ पर सबसे पहले बात करते हैं पहली वैकेंसी जो कि है सुपरवाइजर प्रिंटिंग की, जिसमें आपकी जो पे स्केल एंड लेवल है वो एस वन लेवल का रहेगा। छब्बीस हज़ार से एक लाख के बीच आपकी सैलरी रहेगी। इसके अलावा फ्रेंड्स यहाँ पर टोटल नंबर ऑफ पोस्ट आपकी पाँच है, जिसमें जनरल की दो, ईडब्ल्यूएस की एक, ओबीसी की एक और एससी की एक पोस्ट है। First class full time diploma आपके पास होना चाहिए प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी में, या फिर बीई बीटेक या बीएससी इंजीनियरिंग है प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी में तो भी आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। नेक्स्ट वैकेंसी है सुपरवाइजर टेक्निकल की, जिसमें फ्रेंड्स एस वन लेवल का सेम आपका लेवल रहेगा। पे स्केल छब्बीस हज़ार से एक लाख है। टोटल नंबर ऑफ पोस्ट आपकी यहाँ पर तीन रहेंगी, जनरल की दो, ओबीसी की एक। अब यहाँ पर full time first class diploma आपके पास प्रिंटिंग में, मैकेनिकल में, इलेक्ट्रिकल में, इलेक्ट्रॉनिक्स, कंप्यूटर या इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में है तो आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। या फिर आपके पास बीई बीटेक या बीएससी इंजीनियरिंग है, सेम डिसिप्लिन जो कि printing, mechanical, electrical, electronics, computer, information technology में, तो आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। इसके बाद है सुपरवाइजर आईटी की वैकेंसी, दो पोस्ट हैं, जनरल की एक, ईडब्ल्यूएस की एक। यहाँ पर जो आपका पे लेवल है वो ए वन लेवल का रहेगा, छब्बीस हज़ार से एक लाख के बीच सैलरी रहेगी। और first class full time diploma computer science या इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में, या फिर बीई बीटेक या BSc first class pass out computer science या फिर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में आपके पास होना चाहिए। सुपरवाइजर ओएल की जो वैकेंसी है यहाँ पर फ्रेंड्स ए वन लेवल का आपका रहेगा, छब्बीस हज़ार से एक लाख के बीच आपकी सैलरी रहेगी। इसके अलावा फ्रेंड्स मास्टर डिग्री आपके पास होनी चाहिए। अब इसमें हिंदी या इंग्लिश आपके पास आपने मास्टर डिग्री की हो और इंग्लिश या हिंदी आपके पास ग्रेजुएशन लेवल पर एज ए सब्जेक्ट है, एक साल का एक्सपीरियंस है तो आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। सुपरवाइजर की जो पोस्ट है इनमें आपका जो एज क्राइटेरिया है वो अठारह से तीस साल यहाँ पर रखा जाएगा। इसके बाद जो नेक्स्ट वैकेंसी है वो है आपके जूनियर ऑफिस असिस्टेंट हिंदी की। अब यहाँ पर देखिए एक पोस्ट है जो कि एसटी कैंडिडेट के लिए है, अठारह से अट्ठाईस साल आपका एज क्राइटेरिया रहेगा। ग्रेजुएशन पास होना पचपन परसेंट मार्क्स के साथ ज़रूरी है, साथ में कंप्यूटर पर नॉलेज आपको होनी चाहिए, टाइपिंग स्पीड तीस वर्ड पर मिनट हिंदी में आपके पास होनी चाहिए।
अब यहाँ पर ध्यान रखिएगा ये हिंदी की वैकेंसी है, इंग्लिश की नहीं है, इसलिए हिंदी में ही टाइपिंग स्पीड आपकी 30 वर्ड पर मिनट आपके पास होनी चाहिए कंप्यूटर नॉलेज के साथ, और ग्रेजुएशन में 55% मार्क्स, 18 से 28 साल एज क्राइटेरिया, एसटी कैंडिडेट के लिए वैकेंसी आपकी रहेगी। इसके अलावा फ्रेंड्स यहाँ पर जो भी वैकेंसी है सुपरवाइजर की, इसमें आपको पोस्ट दी गई है। अब जनरल की जो पोस्ट होती है उसमें कोई भी अप्लाई कर सकता है। ईडब्ल्यूएस में सिर्फ ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट, ओबीसी या एससी या एसटी में सिर्फ उसी कैटेगरी के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर एज लिमिट, साथ में आपको जो डिप्लोमा या फिर बीई बीटेक है, बीएससी इंजीनियरिंग पास आउट है, आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। इसके अलावा फ्रेंड्स ऑनलाइन फॉर्म आप फिल कर सकते हैं। 15 मार्च 2021 से आपका जो लिंक है ये एक्टिवेट हो जाएगा। 10 अप्रैल 2021 तक आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। अब यहाँ पर पेमेंट ऑफ फीस फ्रेंड्स आप 15 मार्च 2021 से 10 अप्रैल 2021 तक ही आप इसमें पेमेंट ऑफ फीस कर सकते हैं। जो आपके ऑनलाइन एग्जाम की जो डेट है वो जून लास्ट या जुलाई स्टार्टिंग में आपका यहाँ पर कंडक्ट किया जाएगा। इसके अलावा जो भी आपके क्वालिफिकेशन के अलावा जो रिजर्वेशन है, आपका अपर एज लिमिट है, एग्जामिनेशन फीस है, सिलेक्शन प्रोसीजर रहेगा या फिर general information, instruction, other detail सब आपको इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर मिलेगा। अभी ऑफिशियल वेबसाइट पर कोई डिटेल अपडेट नहीं की गई है, जैसा मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको दिखाया वहां पर कोई भी डिटेल अपडेट नहीं है। पर यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट नोटिस है ये आपके एम्प्लॉयमेंट न्यूज़पेपर में आ गया है, जो कि एम्प्लॉयमेंट नोटिस नंबर है आपका 44/53। और ये फ्रेंड्स आपको यहाँ पर डेट भी देखने को मिलेगी 13/3/2021, क्योंकि ये न्यूज़पेपर आपका 13 मार्च 2021 का है और ये कल आपको यहाँ पर जानकारी हो सकता है देखने को मिल जाए या अपडेट कर दी जाए। और वैसे ही जैसे ही अपडेट होगी वैसे ही jobrasta डॉट कॉम पर भी अपडेट कर दिया जाएगा। अगर आपने अभी तक jobrasta डॉट कॉम पर विजिट नहीं किया है, आप jobrasta डॉट कॉम पर विजिट कर सकते हैं। वहां पर फ्रेंड्स आपको सारी जो भी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन होती है आपके ऑनलाइन फॉर्म से, एडमिट कार्ड से या रिजल्ट से रिलेटेड, वो आपको लगातार मिलती रहती है। तो अगर आपने विजिट नहीं किया है, आप jobrasta डॉट कॉम पर विजिट कर सकते हैं और यहाँ पर ही आपको थोड़ी देर में ये अपडेट कर दिया जाएगा। आप विजिट करके यहाँ पर भी इसकी डिटेल्स को चेक कर पाएंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पर इस वीडियो हमने बात की SPP Hyderabad security press Hyderabad का फॉर्म फ्रेंड्स यहाँ पर एलिजिबिलिटी क्या है, इसके फ्रेंड्स यहाँ पर डिटेल्स क्या है, इसके बारे में हमने इस वीडियो में बात की। जैसे मैंने कहा डिटेल्स आपको jobrasta डॉट कॉम पर मिल जाएंगी। और अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आया है तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. And last thanks for watching.